नमस्ते बच्चों बच्चों आज की वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं अब्राहम लिंकन के बारे में। यह पाठ मैंने हिंदी की पांचवी क्लास की पुस्तक से लिया है, मणि मेखला से। तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे अब्राहम लिंकन के बारे में। बच्चों विश्व का सबसे ताकतवर देश किसे कहा जाता है आप जानते हैं? अमेरिका को। अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है और हम किस प्रकार से उच्च पद या सफलता हासिल कर सकते हैं, इन चीज़ों के बारे में आप ज़रूर सोचिएगा। और बच्चों जहाँ चाह होती है वहाँ राह भी बन ही जाती है। अत्यंत गरीब परिवार में जन्मे अब्राहम लिंकन ने कड़े परिश्रम व लगन के बल पर अमेरिका का प्रथम नागरिक होने का गौरव प्राप्त किया। मतलब अमेरिका का प्रथम नागरिक मतलब वहाँ का राष्ट्रपति, पहले राष्ट्रपति थे वो, प्रेसिडेंट। चलिए इस पाठ को पढ़कर हम समझते हैं। अब्राहम लिंकन को आज़ादी का मसीहा कहा जाता है। मसीहा मतलब मुक्तिदाता, यानी आज़ादी दिलाने वाला या मुक्ति दिलाने वाला। अमेरिका में इनका नाम बड़े आदर के साथ लिया जाता है। आदर के साथ मतलब रेस्पेक्ट के साथ लिया जाता है। अमेरिका में पहले दास प्रथा थी, वहाँ पे लोगों को गुलाम बनाकर रखा जाता था, दास बनाकर रखा जाता था, स्लेवरी थी। और वहाँ अफ्रीका से लाए गए दासों का जीवन बहुत ही दुखद था, यानी बहुत तकलीफ देते थे। आ, लिंकन को यह बहुत ही बुरा लगता था। उन्होंने दास प्रथा का विरोध किया और उनके प्रयास से क्या हुआ कि दास प्रथा समाप्त हो गई, इसलिए उन्हें मुक्तिदाता कहते हैं आज़ादी का। उन्होंने दास प्रथा से मुक्ति दिलाई लोगों को। फिर क्या है कि अब्राहम का जन्म, अब हम देखते हैं इनका जन्म कब हुआ। तो अब्राहम का जन्म जो है अमेरिका के पिजन क्रीक नामक गांव में हुआ था। एक गांव में उन्होंने जन्म लिया था। उनका परिवार ना बहुत ही गरीब था, मतलब पुअर था, और वो सब एक झोपड़ी में, मतलब एक हट में रहते थे, और जिसकी टूटी हुई खिड़कियों से ठंडी हवा सीधे अंदर आती थी, और छत जो थी उनकी उनकी विंडो टूटी हुई थी, उससे बहुत ही कोल्ड कोल्ड एयर जो है ना इनसाइड आती थी विंड, और जो छत थी ना उनकी ऊपर सीलिंग, और वो भी टूटी हुई थी, और इसलिए ना वर्षा ऋतु में रेन में क्या होता था, छत से पानी टपकता था। और लिंकन के परिवार में प्रायः खाने पीने की चीज़ों की हमेशा कमी ही रहती थी। फिर अब्राहम बचपन से ही ना बड़े ही शक्तिशाली था। अब्राहम की ताकत का लोहा सब मानते थे, मतलब सब जानते थे कि बहुत ही पावरफुल है, बहुत शक्तिशाली है। वे बड़े बड़े काम जो है ना बहुत ही हंसते हंसते कर लेता था। एक दिन की बात है, कुछ लोगों का एक खंभा, खंभा मतलब एक पिलर होता है, ले जाना था और लेकिन कोई भी उसे उठा ही नहीं पा रहा था। तो अब्राहम ने जब यह देखा तो उसके मन में उनकी सहायता मतलब हेल्प करने की भावना यानी इच्छा जागृत हुई। फिर उसने खंबे को कंधे पर मतलब अपने शोल्डर पर रखा, उठाया और फिर ठीक स्थान पर जहाँ पे उसे ले जाना था वहाँ पे रख दिया। और सभी उपस्थित लोग ना यह देखकर उससे बहुत ही प्रभावित हुए मतलब इम्प्रेस हुए। फिर अब्राहम को हँसी मजाक भी ना बहुत अच्छा लगता था, बहुत ही जॉली नेचर था, बहुत ही हँसी मजाक करना, लोगों से बात करना, फन करना उसे अच्छा लगता था। और उनके पिता जब खलिहान पर जाते थे, खलिहान मतलब खेत, खलिहान जो अपने फार्म होते हैं ना, खेती करते हैं, वहाँ पर जाते थे यार्ड में तो काम करने के लिए, तो उनके साथ में क्या अब्राहम भी जाता था, वो उनके पिताजी उसे भी अपने साथ ले जाते थे। तो काम के बीच में वह ऐसी शरारतें करता था जिसको देखकर लोग लोट-पोट हो जाते थे, मतलब ऐसा नॉटीनेस करता था, ऐसी हरकतें करता था कि जिसे देखकर लोग खूब हँसते थे, लोट-पोट हो जाते थे हंस हंस के एकदम। पिता के साथ वह चर्च में भी जाता था और वह पादरी जो थे चर्च के, उनका जो उपदेश था, इंस्ट्रक्शंस था और जो धर्म की बातें होती उसे भी बहुत ही ध्यान से मन लगाकर सुनता था। तो देखिए बच्चों, ये है अब्राहम लिंकन की तस्वीर। वह पढ़ाई में होशियार था, उसे पढ़ने का भी बहुत शौक था। जिस पाठ को वह एक बार पढ़ लेता था वह पूरी तरह से उसे याद हो जाता था। वह मित्रों से किताब लेता और उसे पढ़ता और फिर वह उसे पृष्ठ शब्दशः मतलब एक एक शब्द उस पाठ का ना उसे याद हो जाता था और वो मित्रों को सुना देता था। तो सारे लड़के जो थे बड़े अचरज में मतलब एकदम सरप्राइज हो जाते थे, एकदम वॉन्डर कि मतलब इसको कैसे ये सब याद हो जाता है। और पढ़ाई में उसे एक ही कठिनाई थी, उसके साथ एक ही प्रॉब्लम थी अब्राहम के साथ कि उसके पास ना किताबें खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, because वो बहुत ही पुअर फैमिली बिलोंग करता था। तो वह दिन भर खेतों में मतलब फार्म में काम करता, इसलिए पढ़ने के लिए समय भी नहीं मिल रहता था। वह खाने के खर्च से, जो उसको खाना खाने का खर्च का पैसा मिलता था, उसको वो सेव करके बचा लेता था और उससे किताबें ले आता था। और फिर किताब पढ़कर जो पढ़ लेता था तो उसे पूरी किताब तो याद हो जाती थी, तो वो उसे बेच देता था, मतलब सेल कर देता था और फिर उससे न्यू बुक्स, नई किताबें खरीद लेता था। रात को वह सड़क की रोशनी पर पढ़ता था क्योंकि घर में रोशनी के लिए तेल उपलब्ध नहीं था। फिर क्या होता था, रात में ना, नाइट के समय अब अंधेरा हो जाता है तो रात में उसको पढ़ने के लिए लाइट कहाँ से मिले, तो वो जो सड़क यानी स्ट्रीट लाइट जो रोड होती है उसकी जो रोशनी लाइट होती थी वहाँ पे पढ़ता था, क्योंकि उसके घर में इतनी गरीबी थी कि उसके लिए जो लैंप जलाने के लिए ना ये तेल या ऑयल नहीं था।
फिर एक दिन एक प्रतिष्ठित आदमी ने, मतलब एक प्रतिष्ठित व्यक्ति ने, कोई एक धनी अमीर आदमी ने उसे सड़क पर पढ़ते हुए देखा और उसकी लगन यानी कि उसकी पढ़ने का जो डिवोशन था, उसकी धुन थी, उसे देखकर वो बहुत ही हैप्पी हुआ, खुश हुआ। उसने अब्राहम को बहुत सारी पुस्तकें मतलब किताबें पढ़ने के लिए उसने अपनी तरफ से गिफ्ट दी। और धीरे धीरे अब्राहम लिंकन स्वयं में भी मतलब खुद से भी सुंदर कविताएं यानी बहुत अच्छी अच्छी पोएट्री लिखने लग गए और गद्य लिखने लगे यानी आर्टिकल्स लिखने लगे इस टाइप के। और कड़े परिश्रम से उसने वकालत पास की, उन्होंने बहुत हार्ड वर्क किया, उन्होंने बहुत कठिन परिश्रम किया, लेबर किया, उससे उन्होंने इससे उन्होंने वकालत मतलब लॉ की डिग्री पास की, वो पास कर लिया। फिर अब्राहम लिंकन ने दिन रात परिश्रम, अब्राहम लिंकन ने दिन रात परिश्रम किया और एक दिन वह आया जब वह अपने देश यानी अमेरिका के राष्ट्रपति चुने गए। इसलिए उन्हें अमेरिका का प्रथम नागरिक कहा जाता है, क्योंकि किसी भी देश के प्रथम व्यक्ति या प्रथम नागरिक किसे कहते हैं, उस देश के प्रेसिडेंट को। तो बच्चों ये था अब्राहम लिंकन के संघर्ष की कहानी। आपको भी इससे प्रेरणा लेनी चाहिए। अब इस पाठ में आए कुछ कठिन शब्द देखते हैं। तो जैसे मसीहा, मसीहा का अर्थ होता है मुक्तिदाता, यानी जो उससे आज़ादी मुक्त कर दे, आज़ाद कर दे। प्रथा मतलब होता है कस्टम, मीन्स रीति रिवाज। दुखद मतलब दुख देने वाला, सैड। विरोध का मतलब होता है विपरीत भाव यानी प्रोटेस्ट करना। किसी कोई चीज़ आपको पसंद नहीं है, आप उसके अगेंस्ट में अपना जो आप भाव रखते हो उसे प्रोटेस्ट बोलते हैं। उपस्थित मतलब होता है हाजिर या प्रेजेंट होना। उपदेश, उपदेश का अर्थ होता है शिक्षा या सीख, यानी कि जो इंस्ट्रक्शन, जैसे कि अब्राहम लिंकन को जो इंस्ट्रक्शन या उपदेश जो पादरी लोग चर्च में देते थे ना, सीख, वो उसे ग्रहण करते थे, तो उसका मतलब है उपदेश, इंस्ट्रक्शंस या शिक्षा। शब्दशः का अर्थ होता है प्रत्येक शब्द, मतलब एक एक शब्द, वन वन वर्ड यानी लिटरल। उपलब्ध का अर्थ होता है प्राप्त होना या अवेलेबल होना। प्रतिष्ठित का अर्थ है आदरणीय यानी कि प्रेस्टीजियस। लगन का मतलब होता है किसी चीज में धुन चढ़ जाना यानी कि डिवोशन। तो बच्चों ये थे इस पार्ट के कठिन शब्द और इस पार्ट को अब इसकी बाकी के एक्सरसाइज हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय।